चल बनाओ भैया। आधा घंटा से नहीं सुन रहे।
Pal Pal news के न्यूज रूम से मैं हूं आपके साथ नदीम अकरम। भारतीय जनता पार्टी जब उत्तर प्रदेश की सत्ता पर काबिज होना चाहती थी तो 2017 में बड़े दावे किए गए थे कि हर महीने जो है तीन लाख युवाओं को रोजगार देंगे, जो प्रदेश की बदहाली है उसे दूर कर देंगे और ना जाने क्या-क्या वादे नहीं किए गए। और जब 2022 में जनता, छात्र सड़कों पर उतर करके योगी सरकार से जो शिक्षा भर्ती में धांधली चल रही है उस पर सवाल खड़े कर रहे हैं और अपने लिए सड़कों पर डट करके नौकरी मांग रहे हैं, तो उत्तर प्रदेश की जो बहादुर पुलिस है वो उन पर लाठियां बरसा रही है। उत्तर प्रदेश पुलिस सरकार की गुंडागर्दी सामने आ रही है, जहां पर छात्रों पर उन लोगों ने लाठियां बरसाई। लखनऊ में कैंडल मार्च बीते शाम को जो भर्ती छात्र लेकर के सड़कों पर उतरे थे शिक्षा भर्ती को लेकर के, उन्होंने कैंडल मार्च निकालने का ऐलान किया और कैंडल मार्च शांतिपूर्ण तरीके से निकाला जा रहा था, तो उस दौरान घात लगा करके बैठी उत्तर प्रदेश की बहादुर पुलिस ने छात्रों पर लाठियां बरसाना शुरू कर दिया। ये उत्तर प्रदेश पुलिस का चेहरा और सरकार का चेहरा है जो बच्चों पर लाठियां भाजने से भी बाज नहीं आ रही है। और ये मासूम बच्चे जो हैं सड़कों पर नौकरी मांग रहे थे, क्योंकि वादा किया गया था इनसे और वादा खिलाफी भी किसी और ने नहीं बल्कि भारतीय जनता पार्टी ने किया है। क्या कुछ तस्वीरें उत्तर प्रदेश के लखनऊ से निकल करके सामने आ रही हैं, क्योंकि बीती रात जो गुंडागर्दी थी उत्तर प्रदेश पुलिस की, उस पर अब सियासत गर्मा गई है। क्या-क्या लोगों के रिएक्शन सामने आ रहे हैं उसे आपके सामने रखूंगा, पर उससे पहले एक अपील, अगर ये वीडियो आप YouTube पर देख रहे हैं तो YouTube पर हमारे चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलिए, बेल आइकॉन दबाइए ताकि नई वीडियो की अपडेट आप लोगों के साथ साझा की जा सके। और अगर ये वीडियो Facebook, Insta, Twitter पर देख रहे हैं तो इंस्टा, Twitter पर हमें फॉलो करना ना भूलिएगा। आपको बता दें कि लखनऊ में सहायक शिक्षा भर्ती को लेकर कैंडल मार्च निकाल रहे युवाओं पर बीते रविवार को पुलिस ने लाठियां बरसाई। युवा यूपी भर्ती परीक्षा में हुई धांधली का आरोप लगाते हुए कैंडल मार्च निकाल रहे थे, लेकिन इसी बीच वहां पर पुलिस पहुंच गई और उन पर लाठियां बरसाना शुरू कर दिया। इस मामले को लेकर दिग्गजों के साथ-साथ आम लोगों में भी आक्रोश देखने को मिल रहा है। मामले को लेकर पूर्व आईएएस सूर्य प्रताप सिंह व पूर्व आईपीएस विजय शंकर सिंह ने सरकार को घेरा और खूब नाराजगी भी जताई है। पूर्व आईएएस सूर्य प्रताप सिंह ने युवाओं पर बरसाई गई लाठियों पर नाराजगी जाहिर करते हुए लिखा कि भारतीय जनता पार्टी का अंत निकट है और निश्चित है। लाठी खाकर वे अचेत सा गिर पड़ा, अतातियों, अतातियों को दया नहीं आई। पूर्व आईएएस यही नहीं रुके, उन्होंने अपने एक ट्वीट में लिखा, अंत आ गया है, इस सरकार का अंत आ गया है। वहीं दूसरे ट्वीट में उन्होंने लिखा कि उतना ही अत्याचार करो जितना झेल सको तानाशाह हो। इसी के साथ साथ आपको बता दें कि पूर्व आईएएस ने मामले को लेकर योगी सरकार पर भी जमकर हमला बोला। उन्होंने लिखा, अत्याचार दमदार, काम दागदार, योगी सरकार शर्म करो की बातें भी पूर्व आईएएस द्वारा लिखी गई हैं। तो वहीं कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने भी लाठीचार्ज को लेकर भड़के नजर आए हैं। उन्होंने इस घटना को लेकर भाजपा को घेरा और लिखा, रोजगार मांगने वालों को यूपी सरकार ने लाठियां दी, अब भाजपा वोट मांगने आए तो याद रखना ये लाठियां आप पर बरसाई गई थी। तो खुले तौर पर राहुल गांधी ने भी कहा कि जो लाठियां आप पर बरसाई जा रही हैं, किस तरीके से आपके आंदोलन को कुचलने की तैयारी हुकूमत द्वारा की जा रही है, उसे याद रखने की जरूरत है। जब भारतीय जनता पार्टी वोट मांगने की भीख आपके घरों पर दिखती हुई नजर आएगी। राहुल गांधी व पूर्व आईएएस के अलावा पूर्व आईपीएस ने भी युवाओं पर हुई लाठीचार्ज को लेकर सरकार को घेरा और लिखा, बेरोजगार युवा नौकरी की मांग को लेकर लखनऊ में एक शांतिपूर्ण कैंडल मार्च निकाल रहे थे, पुलिस ने उन पर बल प्रयोग किया। किसान आंदोलन से ये सीख लेने की जरूरत है कि संगठित होकर शांतिपूर्ण आंदोलन की राह से ही लक्ष्य पाया जा सकता है। सरकार की प्राथमिकता में शिक्षा है ही नहीं। युवाओं पर हुए लाठीचार्ज को लेकर आम लोगों में भी आक्रोश देखने को मिला। सुमन सौरभ नाम के यूजर्स के ने मामले पर सरकार को घेरते हुए लिखा, क्या अब हम इसी, इसे ही अच्छे दिन समझे? हमें अपने हक के लिए बोलने का भी मौका नहीं दिया जा रहा। वारे हम सबके अच्छे दिन। मयंक जोशी नाम के यूजर्स ने लिखा, योगी संत का यूपी में अब अंत निश्चित है। तो वहीं विश्वजीत कुमार नाम के यूजर्स ने लिखा कि वोट देते समय ये याद रखना। रोहित शुक्ला ने लिखा कि सरकार को घेरते हुए लिखा कि इस सरकार ने जनता को आत्महत्या करने के लिए मजबूर कर दिया है। तो सिर्फ पूर्व आईएएस ही नहीं, आईपीएस ही नहीं, राजनेता भी खुल करके चुनावी मैदान में उतरे हैं और शिक्षकों की भर्ती को लेकर के आवाज को बुलंद कर रहे हैं। इसी के साथ साथ आपको बता दें कि छात्रों को लेकर के समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने ट्वीट कर योगी सरकार को आड़े हाथों लिया। अखिलेश ने लिखा कि भाजपा के राज में भावी शिक्षकों पर लाठीचार्ज करके विश्वगुरु बनने का मार्ग प्रशस्त किया जा रहा है। हम उनहत्तर सौ शिक्षक भर्ती की मांगों के साथ हैं। युवा कहे आज का नहीं चाहिए भाजपा, ये भी नारा जो है दिया गया है खासतौर पर अखिलेश यादव द्वारा। भाजपा खत्म होगी ये कहते हुए अपने गुस्से को जाहिर किया है। तो वहीं यूपी में जमीन तलाश रही आम आदमी पार्टी ने भी पुलिस की इस कार्रवाई पर सवाल खड़े किए हैं। राज्यसभा सांसद और आम आदमी पार्टी के यूपी प्रभारी संजय सिंह ने ट्वीट कर योगी सरकार पर जमकर हमला बोला। उन्होंने लिखा, आदित्यनाथ जी जितना मन चाहे इन बेरोजगार नौजवानों को पिटवा लीजिए, लेकिन दो बात याद रखिएगा, इन्हीं नौजवानों ने आपको सत्ता के शिखर तक पहुंचाया। बेरोजगारों पर हो रहे जुर्म आपकी सत्ता के ताबूत में आखिरी कील साबित होगी। प्रदर्शनकारी छात्रों पर पुलिस की बर्बरता पूर्ण कार्रवाई ने विपक्ष को बैठे बिठाए योगी सरकार को घेरने का मौका दे दिया है। ये तस्वीरें जो हैं बहुत कुछ बयां करती हैं, जहां पर निहत्थे छात्रों के ऊपर योगी की पुलिस ने लाठियां भाजी हैं, जिसको लेकर के आम जनता हो, चाहे नेता हो, चाहे राजनेता हो, हर कोई योगी सरकार पर सवाल खड़े कर रहा है कि आखिरकार ये किस तरीके का रवैया अपनाया गया जो शिक्षक भर्ती को लेकर के शांतिपूर्ण तरीके से अपने आंदोलन को आगाज तक पहुंचा रहे थे। तो उत्तर प्रदेश से आ रही हर एक अपडेट आप लोगों के साथ साझा करता रहूंगा। दीजिए इजाजत, शुक्रिया।